नाराज पति पत्नी की कहानी। एक पति पत्नी आपस में नाराज चल रहे थे। नाराजगी भी इतनी थी कि वह दोनों एक ही कमरे में रहते हुए आपस में एक दूसरे से बात तक नहीं करते थे। दोनों अपने अपने काम में कोई कमी नहीं आने देते। जैसे सुबह पति उठता तो पत्नी चाय बनाकर टेबल पर रख जाती और ऑफिस का समय होता तो लंच बॉक्स तैयार करके देती। इसी तरह पति भी ऑफिस से आते हुए सब्जी, राशन आदि लाकर रख देता। काफ़ी दिन गुजर गए। एक दिन पति को ज़रूरी काम से ऑफिस में आठ बजे की जगह छः बजे पहुंचना था, लेकिन उसकी नींद सात बजे से पहले नहीं खुलती थी। रात को सोने के समय पति को विचार आया कि वह सुबह मुझे पाँच बजे कौन उठाएगा। पति के दिमाग में एक उपाय आया और वह एक पर्ची अपनी पत्नी के नाम लिखने लगा। देखो सीमा, मुझे सुबह ऑफिस जल्दी जाना है, इसीलिए मुझे पाँच बजे जगा देना। इस तरह पर्ची लिखकर वह पत्नी के बेड पर रख गया और बेफिक्र होकर सो गया। पत्नी पर्ची उठाकर पढ़ी और कुछ सोची और वह भी सो गई। जब सुबह पति की नींद खुली तो उसने उठकर पहले घड़ी की तरफ देखा। घड़ी में सात बज रहे थे। फिर उसकी निगाह तकिए पर गई तो वहाँ एक पर्ची रखी थी जो उसकी पत्नी ने रखी थी। उस पर्ची में लिखा था, जी उठ जाओ, सुबह के पाँच बज गए हैं।